शिमारू के नई वेडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें क्या सोता रहता है को तू ऐसे नहीं बोलेगा यह बैठ उससे बुलवाएगी हाथ कौल अश्चर जी से मत मारिये यह मा के बारे में कैसे लिखेगा इसकी तो माई नहीं है राजू हमेशा की तरह बाबजी ने आज में जूट बोला आज में मेरी मा को में लेकर आए मक्षपी मा पिटा प्रेम भाबू निकले बिलकुल निकम्मे वो तो सिर्व इस जाइदात की देखवाल के लिए है पुरी चुड़ा लिकली राजू की मा मरने से पहले सारी जाइदात राजू के नाम कर गई जी याद देख सब लोग तेरे पिताजी के सामने कैसे हाथ बांदे खड़े हैं पढ़ लिककर आदमी सिर्फ नौकर बन सकता है बिटे मुझे नौकर नहीं बनना है मा मैं मालिक बनना है तो खेतों में काम कर क्योंकि असली खाना किताबों में नहीं जमीन में चुपा है बिटा मैं खेत में काम करूँगा मा तो खुश है ना देख कैसे खेत ले रहा रहे अरे ये तो बंजर जमीन थी अगर तुमें कहा होता तो मैं रेगिस्तान में भी हर्यारी पैड़ा कर देता मा का हुकम हो और बेटा नमाने दीस साल पहले की बात है जब मैं राजू के लिए इस घर में एक मा लेकर आया था जब उसे पता चला कि सारी जैदाद राजू के नाव है तो उसने राजू को अपने वश्पे करने के लिए उसे पढ़ने लिख से लेती है और इस बात का पुछे पता चला तो और उस दिन के बाद मुझे हमेशा के लिए पागल करार दे दिया गए ऑ़ मनगलाम बानपेशन उमन काराँ भॉलाद मुँरा। चाहां, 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 चाहां लेपाःट लेद figuring मेजे़दी कि लेकार ई deven influencer आरे खड़े-खड़े मूग क्या देख रहो चलो जाओ यहां से जाओ यहां से क्या मैं पूछ सकती हूं कि आपने मुझे शर्वत पिने से क्यों रोका अगर आप वह बरफाला शर्वत पी लेती तो आपको थोड़ी दिर में छीका आजाती खासी शुरू हो जाती बुखार हो जाता दर्व के मारे अंग-अंग तूपने लगता और बुखार आपको थीरे-थीरे अपने गिर्फ में ले लेता और फिर आपको निमोनिया हो जाता और अगर आपको निमोनिया हो जाता तो मुझे अच्छा नहीं लगता सरसोची जी कहा मिलेंगी क्यों उन्होंने तस्वीर के चुआए थी वो देने आया हूँ यह तस्वीर आप उचे दे दो, मैं दे दूँगा आप कौन? मैं, मैं उनका वो वो वो, तो ये लो कहां थी राद भर? और जवाद में, क्या कर रही थी सरामजादे के साथ? आप भी मुझे गलत समझ रहे हैं? अगर राद भर जवान बेटी घर में लोटे है तो एक बुड़ा बाप का समझेगा? पापुची, ऐसी बात नहीं है तरसल राद भर हम लोग एक तूफान में भज गए थे कौन से तूफान की बात कर रहा है बे तू? क्या वासना के उस तूफान की जो राद भर तुम्हारे दिलों में एक दूसरे को देखकर उख रहा था मारो सानर भर! रुप जाओ! बेखेते हो रुप जो अब अगर कितने इसको हाथ लगाया तो काट क्या रख दूँगी मारो सानर भर! ए भेराओ, हिम्मत है तो हाथ लगा की दिखा, दिखा ले हाथ लगा के आपकी बेटी कटकर मर सकती है मगर ऐसी घिरोनी हरकत नहीं कर सकती जिससे आपको अपना सर शर्म से जुकाना पड़े आपका सर दुनिया के सामने नहीं जुकने देगे आपकी सरस्वती नहीं जुकने देगे उससे भ्याँ करोगे? सरस्वती, ये मेरी मा है ये ये तेरी बहु है, मा? अपनी मा से आशिरवाद नहीं लेगा मा ठीटे रहो, ये क्या है? बाबुजी के लिए ये खाना जाता है क्या करूं बाबी? अपनी भी जान जलती है लेकिन उस चांडार सोकडिया में उनकी परवाद तुम मत करो आज से बाबुजी के लिए खाना मैं लेकर जाओंगी बाबुजी, आप रो रहे हैं 20 साल से मैं इसी प्यार और सहनुफुती के लिए तरस कया था देख मा, रमेश शहर से डॉक्टरी पास करके कितनी सारी डिख्रिया लेकर आया अच्छा, मा, चीते रहो अब तो देरा सपना फूरा हो गया न मा, तो खुश है न मा हाँ बढ़ा, बहुत खुश हों कि हमारा रमेश डाक्टर बन गया मा, अब रमेश पढ़ लिख तो गया अब जल्दी से एक अच्छी ड़की ढूंड़ कर इसकी शादी कर दो क्यों रमेश, हम कोई लड़की ढूंड़े या तेरी निगाह में कोई है मा, वो, वो, अठे, वो, वो क्या करता है बता ने, वो लड़की कोण है, उसका घराना कैसा, वो गरती क्या है, उसके णाम क्या है भैया, उसका नम कुनी का है आये, आये, ये क्या शोड़ शरावा लगा रहेगा था यह शोल शरावा नहीं आपके आने की कुषि में पढ़ा के चला אתה आये न बाबुजी तुमने इन्हें कमरे से बाहर निकाल कर सही नहीं किया जब अपने लालज के लिए घर के बुजर्ग सही और गलत का फर्क भूल जाते हैं तब छोटों का फर्ज बनता है कि उन्हें सही रास्ता दिखा है बाबु चिल्दा मत अरे पती तो परमेश्वर होता है लेकिन आपने अपने परमेश्वर के साथ जानरों से भी बत्तर सलूक किया है आप लोग आप लोग तो इंसान कैलाने के लाइक भी नहीं है शुकर करो बहू आज जो तुमने मेरे लिए कहा वो मेरे बेटे राजू ने नहीं सुना मैं तो यही चाती हूँ कि वो आज जान ले कि उनकी मा कि इतनी लाल्ची और खुद्गर्द हो रहा है एक सब भी तुमने मेरी मा के बारे में और कहा तो मुझ से बुरा कोई नहीं होगा जित मा की तुम पूजा करते हो वो देवी नहीं एक डायन है डायन का बोला तुने तुने मेरे मा को डायन बोला जाजू भी अपने सुहाग के किस खर में होरे अन्याई को खतम किये बिना जैन से नहीं बैठोगी इसमें लिखा है कि आग लग जाने से लाखो रुपए का नुकसान हुआ है लाखो रुपए का नुकसान हुआ है यह बैठाता कौन लिखता है मुनिम जी मालिक मैंने कोई गवन नहीं किया यह सब तोता राम जी नहीं किया है मामा जी मामाजी नातक बंद करो मामाजी और ये बताओ कि चुरावे रुपए तुम्हें कहा रखे हैं आप इतनी नीच हरकत कर सकते हैं मैंने कभी सोचा भी नहीं था किसका तारे बहुप रमिश को कॉलिज से निकाल दिया गया है आज हमारे गाव में एक हैराती अस्पताल की नीव रखी जा रही है इस महांकार्य का उद्घाटन हमारी महां सासुजी के शुब हातो द्वारा होगा आईये इंस्पेक्टर साफ आईये मूँ मेठा कीजिए आप ही लीजिए अवल्दर साफ मैं मूँ मेठा कने नहीं आया हूं मैं duty पर हूं और काम से आया हूं किस काम से इंस्पेक्टर साफ कुछ कास नहीं बस आपके भाई की medical की डिग्रिया देखना चाहता हूं इंस्पेक्टर साफ एおお minute इस्पेक्टर साफ नालायक धोकियबास, तुने मेरी मा किसा किसना बड़ा विश्वाद किया राचु, राचु, इसे रख लड़ी दीजिया माजी ये ले, रख, आज से तु मुझे इस घर में नहीं खेतों में मजदूरों की तरह काम करतावा दिखाई देना चाहिए बात क्या बताओ ने, तुम बाप बने में वहाँ अच्छा वेंजी मैं चलता हूं मुझे देर हो रही है, मैं फिराओंगा और हाँ, ये सारा सामान में आप लोगों के लिए लाया हूं और सुरू के लिए ये केसर मुझसे मुकाबला करना चाहते लिए चांती नहीं मैं नाकिन हूं ये केसर तुम्हारे पिता जी दे गए थे इससे पहले कि दूद थंडा हो जाए, इससे गटा गट पी जाओ, लो क्या हुआ? तुमने मुझे दूद पिने से क्यों रोक दिया? इसलिए दिदी कि जो केसर वाला दूदा पिने जा रही थी, उसमें जहर मिलाया हुआ है क्या? ये लो क्या बात असूँ? ये लो और काट डालो मुझे ये ये अचाना क्या हो गया तुमें? तुमने दूद में केसर मिलाया था ना? उस केसर में जहर मिला हुआ है क्या बक्तियो? केसर में जहर मिला हुआ है? अरे ये केसर तो खुद तेरे पिताजी दे गए थे मेरे पिताजी तो सिर्फ केसर दे गए थे लेकिन तुम्हारी माने उसमें जहर मिला दिया मेरि मापर इतना बड़ा इलजाम मत लगा शुरू इतना बड़ा इलजाम मत लगा अब हम दोनों की बीच में यही थाबित होना है न कि इस दूद में जहर है या नहीं तो इसमें मा को तकलीफ देनी की जरूरत नहीं है मैं ये खुदी पीकर थाबित कर देता हूँ नहीं आप मेरे साथ चलिए छोड़ ता मुझे अरी ओ नागिन चुप चुप के खड़िये बोल दे इने बोल दे कि दूसमें जहर मिला हुआ है खबरदार अगर मेरी मा के बार में एक लफ़ भी कहा तो मा दालूगा तुझे मैं मैं इन डॉक्टर को बुला कर लाती हूँ देखा मा तुमने तुम पर शक करती है वो कहती है तुने दूसमें जहर मिलाया औरे वो अबागन ये नहीं जानती कि मा की मम्ता जहर को भी दूस बना देती है मा इस संसार में आने के बाद बच्चे के मुझे जो पहला शब निकलता है वो मा होता है बढ़ा होकर वो बहुत कुछ सीखता है बोलता है लेकिन मैंने मा के लबा और कुछ नहीं सीखा कुछ नहीं बोला, कुछ नहीं जाना भोलो मा फिर तुमने ये सब क्यों किया जो से जाए आए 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 अच्छा हुआ तुम डॉक्टर साब को यहां ले आई बिचारा जिंदगी की आखरी था से गिन रहा है पर उसकी जान तो बचानी पड़ेगी न लेकिन उसके लिए तुम्हें एक छोट ऐसा कश्ट उठाना पड़ेगा वसियत के कागजात पर दस्तकत करने पड़ेंगे बताओ कहा करने है दस्तकत तुम इन कागजों पर दस्तकत नहीं करोगी तरवाज़ा खोल दो बहुँ क्या तुम पागल होगे यह माँ छोड़ मुझे हम लोग इतना नीचे गिर गए इस भोले भाले राजू की जान लेने पे तुल गए जो संदगी पर भगवान की नहीं मुझे जैसी डायन की पूचा करता रहा यह कागल मुझे दे मा वरना मुझे दूसरा रास्ता मा कोने पूच्छा यह झाल होगे है रमेश ऑरने से कागल छी ले यह कागल मुझे देजे मा राजू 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 मा पश्छा कर दो कर दो कर दो कर दो म मां, यह क्या कर रही है आप? मैं जहनती हूँ, बेता, मैं तेरी गुनेगार हूँ जो चाहे मुझे सजा दे लेकिन अपनी माँ को छोड़के बाच जा, बेता यह, यह जमीन जाजाद मुझे कुछ नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए मुझे मेरा बेटा, मेरा राजू चाहिए मेरा बेटा चाहिए, मेरा राजू बेटा चाहिए अँग